हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप फेसबुक पे अपनी जो आईडी है उसमें अपना नंबर प्राइवेसी कैसे कर सकते हो। जैसे कि आपका जो नंबर है वो सिर्फ आपके दोस्तों को दिखाई दे या सबको दिखाई दे या सिर्फ आपको ही दिखाई दे, कैसे करोगे आइए जानते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको फेसबुक में जाना है, तो फेसबुक में जाइए। फेसबुक में जाने के बाद यहाँ पे आपके पास इसका होम पेज आ जाएगा। या तो आप अपने प्रोफाइल पिक्चर यानी डीपी पे टच करें तो आप अपने प्रोफाइल में आ जाओगे, वरना आप तीन लाइन पे टच करोगे तो यहाँ पे आपको आपका नाम और फ़ोटो मिलेगा। आप इस पर क्लिक करोगे तो भी आप प्रोफाइल पे आ जाओगे। यहाँ पे आपको मिलेगा एडिट प्रोफाइल या तीन डॉट मिलेंगे, इस पर क्लिक करें और यहाँ पे आपको मिलेगा एडिट प्रोफाइल, इस पर आप क्लिक कर लीजिए। यहाँ पे आपकी प्रोफाइल की सारी सेटिंग्स आ जाएगी, जैसे कि फ़ोटो, कवर फ़ोटो, क्या क्या आपने पढ़ाई करी है सब आ जाएगा। नीचे आपको मिलेगा एडिट और अबाउट इन्फो, इस पर क्लिक करें और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होगा कॉन्टैक्ट इन्फो। यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर होगा, ध्यान से देखिएगा। एडिट पे आपको क्लिक करना है। एडिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको हल्का सा वेट करना है, आपके पास ये वाला पेज आएगा। यहाँ पे आप इसे रिमूव करना चाहो तो रिमूव भी कर सकते हो मैनेज कॉन्टैक्ट इन्फो पे क्लिक करके, वरना आपको यहाँ पे ये वाला निशान बना हुआ दिखाई दे जाएगा। अभी हमारा फ़ोन नंबर पब्लिक है, कोई भी हमारी प्रोफाइल पे आएगा तो हमारा फ़ोन नंबर देख सकता है। तो आपको इस वाले निशान पे टच करना है और इसको फ्रेंड्स पे कर देना है या मोर ऑप्शन पे करके ओनली मी कर देना है। तो मैं इसको ओनली मी कर देता हूँ, आपको कर देना है। फिर आपको नीचे मिलेगा सेव ऑप्शन, सेव ऑप्शन पे क्लिक करें। वेट करना है आपको एक से दो मिनट का और यहाँ पे आपका जो मोबाइल नंबर है वो प्राइवेसी में हो जाएगा। यहाँ पे दिखा रहा है ओनली मी, यानी सिर्फ हम ही इसको देख सकते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।